सार समरी ब्रीफ। हम करेंगे ये आज अंडर 2000 वाले 2023 के बेस्ट कीबोर्ड्स को लेकर कि मेरे इस साल के वो कौन से चुनिंदा keyboard है जिसको एक्चुअली मुझे देखकर ये उम्मीद जगी है कि हम सही डायरेक्शन में जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि हम इस एपिसोड में और ज्यादा अंदर डूब जाए, बड़ा ही दिलचस्प होने वाला आज का एपिसोड। आपको एक छोटा सा रिमाइंडर दिला दूं, नीचे जो भरोसे वाला बटन है वो अभी भी लाल है, उसे ग्रे करो। आपका हम पे भरोसा करना बहुत जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि हम आप ही के भरोसे हैं कि हम जो इतने बड़े-बड़े कंपनीज के ल्यूक्रेटिव ऑफर आते हैं उन्हें रिजेक्ट तो किए जा रहे हैं, लेकिन क्या हम इस रास्ते में आगे भी इसी तरीके से मुकम्मल हो पाएंगे कि नहीं, बहुत जरूरी है। इसीलिए नीचे जो भरोसे वाला बटन है, सब्सक्राइब वाला बटन है, उसे दबाओ, नोटिफिकेशन कॉल पे करो और हम वादा करते हैं कि इस तरह के जो वीडियोस है Amazon से प्रोडक्ट मंगा मंगा के अनबायस्ड न्यूट्रल रिव्यूज जो है आपकी खिदमत में पेश करते रहेंगे। That's being said, चलिए आज बात करते हैं अंडर 2000 वाले Best Gaming keyboards की बात TECHBOXHINDI के साथ। अच्छा दोस्तों, एपिसोड जो है बड़ा मजेदार होने वाला है, लेकिन एक और मजे का जो गेम है हमने यहाँ पे चालू किया था, आपने और हमने मिलकर चालू किया था। आखिरी के 3 दिन बचे हैं दोस्तों, आपके सेटअप के सबमिशन का इंतजार है। At the rate TechBoxHindi official Instagram में आपके सेटअप का पिक जरूर भेज दो। एक वोटिंग होगी जहां पर आप ही लोग वोट करोगे कि बेस्ट सेटअप कौन सा है। यूट्यूब के ऊपर भी होगा, इंस्टा के ऊपर भी होगा, और जो जीतेगा उसे मिल जाएगा हमारी तरफ से एक फ्री डोमिनोज का वाउचर। हम देखेंगे कि मेरे 2023 के अंडर 2000 में कौन से ऐसे keyboard है जिन्होंने मेरा दिल और मेरे पूरे टीम वाले जो यहाँ बैठे हैं उनका दिल जीत लिया है। तो शुरू करते हैं पहले keyboard से। पहला keyboard है यहाँ पे एचपी की तरफ से आता है। अब ये जो keyboard है GK320 नाम से आता है, नंबर 3 पे है आज दोस्तों। मैंने टॉप 3 पिक किया है और यहाँ पे नंबर 3 पे होने का रीजन क्या है, सबसे पहले keyboard देखो आप। ये जो keyboard है दोस्तों इस प्राइस सेगमेंट के अंदर अंडर 2000 टू बी प्रिसाइज अभी 1599 यानी कि 1600 रुपए का ये keyboard आपको देखने को मिल रहा है। उस रेंज के अंदर सबसे ज्यादा हेवी ड्यूटी वाला keyboard है। एक रिनाउंड कंपनी की तरफ से आ रहा है, एचपी की तरफ से आ रहा है। वेट पूछोगे 900 ग्राम के आसपास इसका वेट है। यही बताता है कि ये कितना रॉक सॉलिड है, कितना ज्यादा ड्यूरेबल होने वाला है। डेस्क के ऊपर जब रखोगे ये अपनी जगह से टच से मस नहीं होता है। और साथ ही ये keyboard जो है फुल साइज keyboard है। ओवरऑल keyboard जो है Blue Switch के साथ इक्विप्ड है। यहाँ पे थोड़ा सा एक प्रॉब्लमेटिक है, KRGO नाम से एक स्विच की कंपनी है, वो स्विच इसके अंदर लगा है। लेकिन एचपी अगर कोई स्विच लगा रही है तो वो स्विच अच्छी होनी चाहिए और इतने महीनों से हम इसको यूज कर रहे हैं, कोई दिक्कत इसके ऊपर नहीं आई है। तो स्विच में मुझे सिर्फ नाम को लेकर परेशानी है, परफॉर्मेंस में यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और साथ ही यहाँ पे जो आपको की कैप्स देखने को मिल रहा है, double injection moulded ABS plastic का की कैप देखने को मिलता है। प्रॉपर लाइटिंग जो है रात को आपको इसके कीज के ऊपर से दिखती है। रात को गेमिंग करने वाले मेरे सारे नाइट आउल भाई लोगों को यहाँ पे गेम खेलने में कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अच्छा, रात को मेरे जितने भी नाइट आउल हो आप तो गेम खेलोगे, लेकिन यहाँ पे क्या एनिमेशन वगैरह आपको देखने को मिलेगा। 18 लाइटिंग मोड आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। आरजीबी आपको इस प्राइस सेगमेंट में फिलहाल देखने को नहीं मिलता। लेकिन हाँ, मैं जाते जाते एक ऐसा keyboard भी बताते जाऊंगा के अंदर, जिसमें आपको आरजीबी नहीं बल्कि पर की आरजीबी देखने को मिलेगा। यहाँ पे ये वाला keyboard जो है स्ट्रिक्टली उनके लिए है जो 1500 के अंदर कोई mechanical keyboard देख रहे थे, थोड़ा सा बजट बढ़ा लो, ये keyboard ले लो, आपका सालों साल ये निकाल देगा। रेनबो आरजीबी के साथ आता है और साथ ही यहाँ पे आपके जो है अठारह लाइटिंग मोड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि ओवरऑल किसी को बाहर से देख के समझ में नहीं आएगा कि आरजीबी है कि पर के आरजीबी, क्योंकि देखने में बहुत खूबसूरत लगता है। सेकेंडली अगर इसके गेमिंग फीचर्स की बात कर ले, यहाँ पे आपको तमाम के तमाम जो फीचर्स हैं वो देखने को मिल जाता है, सिवाय एक। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, Windows lock button, multimedia hotkeys का सपोर्ट, पूरा keyboard लॉक करने की सहूलियत, सारी चीजें देखने को मिलती है। लेकिन जो एंटी घोस्टिंग है बहुत इंपॉर्टेंट है गेमिंग के लिए, वो सिर्फ आपको छह कीज के ऊपर ही देखने को मिलती है। और एन की रोल ओवर की बात हो गई तो पूरा keyboard सपोर्ट करता है। और साथ ही यहाँ पे अगर इसके कम्युनिकेशन स्पीड की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको 1000 हर्ट्ज की जो पोलिंग रेट है बाय डिफॉल्ट आपको देखने को मिल जाती है। अब जब कोई कंपनी कुछ नया इनोवेटिव करने की कोशिश करती है, कुछ एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश करती है, तो उसमें फेलियर भी होती है। और इसमें अगर कोई कंपनी सबसे आगे है तो वो Cosmic Byte है। क्यों ऐसा कह रहा हूँ, एक इन्होंने माउस निकाला था फायरस्टॉर्म नाम से, पहली दफा में वो माउस जो है काफी अच्छे सेंसर के साथ आता है, जो 1500-1600 के सेंसर है वो उसमें लगा हुआ आ रहा था। और अब देखो उसमें जो है काफी प्रॉब्लम आ गया। क्या प्रॉब्लम आ गया, उसके पीठ को लेके प्रॉब्लम आ गया। लेकिन बाद में कंपनी ने दोबारा उसको रेक्टिफाई करके टेफ्लॉन के फीट की जगह पीटीएफई का फीट यानी कि पॉलीटेट्राफ्लोरोइथिलीन का फीट जो है लगा दिया है। और अब वो माउस धड़ल्ले से बिक रहा है, बहुत सही माउस है। इसी तरीके से इन्होंने एक और एक्सपेरिमेंट किया था keyboard के अंदर, अंडर 1500 में आपको एक ऐसा keyboard प्रोवाइड करने की कोशिश की जिसमें कि आप स्वैप कर सकते हो, यानी कि कोई भी स्विच निकाल के कोई दूसरा उसी कंपनी का यानी कि ओटेमू का हो या एको का हो, आप स्विच इंसर्ट कर सकते थे। लेकिन प्रॉब्लम क्या हुआ, प्रॉब्लम अगर देखना है तो यहाँ पे वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा, नीचे भी लिंक छोड़ दूंगा। जब हमने मॉडिंग किया तो वहां पे देखा कि जब आप स्विच निकाल रहे हो, जो मॉड कर रहे हो, तो वहां पे आपके जो कनेक्टर पिन्स है वो भी निकल के आ रहे हैं। एक्सपेरिमेंट अच्छा था लेकिन अभी उतना कामयाब नहीं है। लेकिन हमारे नंबर टू में फिर भी हमने पेंडोरा और वंथ को रखा है। पेंडोरा आपका बॉक्स कुछ ऐसा दिखता है, वंथ जो है आपका ऐसा दिखता है। एक छोटा भाई है टीकेएल, एक फुल साइज keyboard है, थोड़ा सा बड़े साइज का है। दोनों keyboard अगर मैं दिखा दूं तो ऐसा कुछ आपको जो है keyboard देखने को मिलेगा। keyboard अपने आप में फिर भी नंबर टू में आने का रीजन ये है कि अपने आप में keyboard जो है बहुत अच्छा है। जहां इसके कंस्ट्रक्शन की बात होगी, जहां इसके स्विच सिस्टम की बात होगी, जहां इसके परफॉर्मेंस की बात होगी, जहां इसके गेमिंग फीचर्स की बात होगी, सारी जगह पे ये बहुत अच्छा करता है। लेकिन कंपनी का ये दावा कि ये स्वैपेबल keyboard है, वहीं पे प्रॉब्लम शुरू होती है। मॉडिंग आपको इन कीबोर्ड्स को लेकर नहीं करना है। बाकी keyboard जो है बहुत अच्छा है। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में भी कहा था जब हम इस keyboard को मॉड कर रहे थे, तो इस keyboard में है क्या चीजें खास। पहली बात, मेटल कंस्ट्रक्शन के साथ आपको दोनों keyboard देखने को मिलेगा। सेकेंडली, बहुत अच्छे वेट टू बॉडी रेशियो के साथ आता है। जैसे यहाँ पे जो आपको पेंडोरा है वो 524 ग्राम यानी कि 500 ग्राम प्लस देखने को मिल रहा है, वैसे 650 ग्राम आपको वंथ का वेट जो है देखने को मिलता है। स्विच भी जो है यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है। पेंडोरा में आपको रेड मिल जाएगा टीकेएल में, और आपको वंथ में Blue Switch मिल जाएगा। दोनों अपनी अपनी जगह पे अच्छा है। और साथ ही यहाँ पे जैसा टैक्टाइल फीडबैक मिल रहा है वो भी काफी प्रीमियम लगता है। अगर ऊपर की कैप्स की बात कर ले, double injection moulded ABS plastic के की कैप दोनों ही keyboard में आपको देखने को मिलेगा। पास थ्रू लाइटिंग वगैरह बहुत सॉलिड है और रात को गेमिंग करने वाले मेरे भाई लोगों को कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं होगी। इवन पास थ्रू लाइटिंग आपको पूरे keyboard में देखने को मिल जाता है। और अगर साथ में बात कर ले इसके फीचर्स की दोस्तों, तो यहाँ पे जो है आपको हर एक फीचर देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले सबसे जरूरी चीज रिपोर्ट रेट दोनों में ही 1000 हर्ट्ज की आपको देखने को मिल रही है। और साथ ही क्या आपको यहाँ पे एनकी रोल ओवर का सपोर्ट पूरे keyboard में, एंटी घोस्टिंग का सपोर्ट पूरे keyboard में, और साथ ही विंडोज लॉक करने की सहूलियत, मल्टीमीडिया हॉटकीज का सपोर्ट, इस सारे के सारे गेमिंग फीचर्स हैं आपको दोनों ही keyboard में जैम बैक मिलता है, वो भी इस प्राइस ब्रैकेट के अंदर में। पूछोगे कौन से प्राइस ब्रैकेट के अंदर, साढ़े पंद्रह सौ रुपए, फिफ्टीन फोर्टी नाइन इनका Official Website में। और ऊपर से मैं फाइव परसेंट डिस्काउंट का कोड भी दे दूंगा, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, उसको लगा दोगे और थोड़ा सा आपको कम पड़ जाएगा। तो ओवरऑल इस प्राइस सेगमेंट को अगर देखा जाए तो इससे ज्यादा फीचर रिच गेमिंग के हिसाब से और इससे अच्छा बेटर बिल्ड क्वालिटी वाला keyboard आपको शायद ही देखने को मिलेगा। मैं अंडर फिफ्टीन हंड्रेड की बात कर रहा हूं और वहां पे आपको जो है इन कीबोर्ड्स में डेडिकेटेड एमसीयू चिपसेट भी देखने को मिल रहा है, यानी कि आप जो भी कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे लगाओगे वो सारे के सारे keyboard में रह जाएंगे। रिबूट करोगे तो बार बार आपको कॉन्फ़िगरेशन चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और उसके ऊपर चेरी ऑन टॉप क्या है, रात को गेमिंग शेमिंग कर रहे हो भाई तो ट्वेंटी लाइटिंग एनिमेशन जो है आपको इन दोनों कीबोर्ड्स के ऊपर देखने को मिलेगा, जो कि आपको और ज्यादा बढ़िया बना देगा। और इसके ऊपर plus on cherry on top of cherry on top ये है कि आपको इसके अंदर आठ गेमिंग लाइटिंग मोड्स भी देखने को मिल रहे हैं। तो ये जो चीज है इन दोनों keyboard को एक कंप्लीट पैकेज बना दे रहा है। अगर आपका स्ट्रिंजेंट बजट है पंद्रह सौ अगर आप लेके चल रहे हो तो कहीं और देखने की जरूरत नहीं है। ये दोनों keyboard दो हज़ार तेईस के best keyboard मेरी तरफ से रिकमेंडेड यही दोनों keyboard है। नंबर वन पे दोस्तों कौन सा keyboard है, अगेन सबसे ज्यादा एक्सपेरिमेंट करने वाला Cosmic Byte की तरफ से आता है ये keyboard. जुगनू बन के जीने वाला ये keyboard एक्चुअली जुगनू है, नंबर वन पे चमक रहा है। जी आप बिल्कुल समझ गए हो, फायरफ्लाई की बात कर रहे हैं। अब इसके कई सारे मॉडल आते हैं। अंडर 2000 में हमारे पास दो ही ऑप्शन बचता है, 16 और 18। ये दोनों keyboard जो है इतने ज्यादा वैल्यू फॉर मनी क्यों है और एग्जैक्ट 1999 रुपीज में आते हैं, क्यों है बताता हूं आपको। सबसे पहले keyboard देखो, ऐसा सा आपको जो है keyboard देखने को मिलेगा। keyboard जो है पैंडोरा वन की तुलना में बहुत ज्यादा वेट के साथ, बहुत सॉलिड कंस्ट्रक्शन के साथ आता है और टैंक लाइक बिल्ड क्वालिटी है। यहाँ पर ये जो keyboard है मेटल बिल्ड के साथ आ रहा है, बहुत अच्छे तगड़े मोटे मेटल बिल्ड के साथ आ रहा है। और साथ ही यहाँ पे पूरा keyboard जो है टीकेएल फॉर्म फैक्टर के साथ आता है। यहाँ पे जो वेट आपको देखने को मिल रहा है वो 700 ग्राम प्लस देखने को मिल रहा है। जब आप इसको रखोगे ना आपके डेस्क के, तो ये अपनी जगह से जरा सा भी टस से मस नहीं होगा, चाहे आप कितना भी हार्डकोर गेमिंग इसके ऊपर कर रहे हो। साथ ही यहाँ पे जो आपको स्विच सिस्टम देखने को मिल रहा है वो भी आपको ओटेमो के देखने को मिल रहा है। 16 में आपको ब्लू वाला मिल जाता है, 18 में आपको रेड वाला देखने को मिल जाता है। जैसा जिसका प्रेफरेंस है वो ले सकते हो। और इसके ऊपर चेरी ऑन टॉप है इसका पर की आरजीबी लाइटिंग। यहाँ पर दोनों ही keyboard जो है आपको पर की आरजीबी लाइटिंग के साथ देखने को मिलेगा। अगर बात करें रात को गेमिंग वगैरह करने में तो यहाँ पे लाइटिंग जो है आपको ब्राइट तो मिल ही रही है, विविड सैचुरेटेड बहुत बढ़िया मिल रहा है और स्कैटर भी प्रॉपर होता है थ्रू आउट द keyboard. यहाँ पे जो आपको की कैप्स देखने को मिल रहा है double injection moulded ABS plastic का देखने को मिल रहा है। रात को गेमिंग करने में सही में मजा आ जाएगा। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे अगर गेमिंग फीचर्स की बात कर ले, एंटी रोल ओवर, anti ghosting, Windows की को लॉक करने की सहूलियत, मल्टीमीडिया हॉट कीज का सपोर्ट और पूरा keyboard लॉक करने की सहूलियत जैसे हर एक चीज आपको देखने को मिलेगा। एमसीयू चिपसेट के साथ आता है, सॉफ्टवेयर सपोर्ट के साथ आता है, जितने भी आरजीबी की कस्टमाइजेशन है, मैक्रो सेट करना है, प्रोफाइल बनाना है, ये सारी चीजें जो है सॉफ्टवेयर में पॉसिबल है। एक्स्ट्रा और क्या देखने को मिलता है, अंडर 2000 में एक्चुअल मॉडिंग फ्रेंडली keyboard देखने को मिलता है। मॉडिंग का वीडियो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे अंदर कुछ टूटेगा फूटेगा नहीं, कोई पिन निकल के नहीं आ जाएगा आपके हाथ में। ये सबसे अच्छी बात है जो कि इसके क्वालिटी को बताता है। तो ओवरऑल ये जो keyboard है मेरी तरफ से अंडर 2000 में सबसे ज्यादा रिकमेंडेड है। अगर आपको 16 मिल रहा है, अभी आपको समझ में आ गया आपका बजट 2000 था, आपको कौन सा keyboard देखना है। और एक बार डिसीजन बना लिया तो खरीदोगे कहां से? हर तरह का लिंक, चाहे वो Official Website का हो चाहे वो Amazon का हो, आपको वीडियो के नीचे देखने को मिल जाएगा। और एक बार खरीद लिया तो क्या करना है, मुझे मेरे Instagram handle at the rate techboxhindi official पे अपने नए वाले keyboard को आपके नए सेटअप में जोड़ के वो पिक भेज देना है और क्या पता आप जीत जाओ अगली बार एक फ्री डोमिनोज का वाउचर।